दोस्तों, इस वीडियो में हम देखेंगे कैसे axis bank account opening के बाद आपको axis bank की Mobile Banking Application को activate करना है। अब axis bank की Mobile Banking Application को activate करने के लिए सबसे पहले आपको गूगल प्ले स्टोर पर जाकर axis bank mobile banking लिखकर एंटर करना होगा। यहां पर जो भी आपके सामने ये ऐप दिखाई दे रही है, सबसे पहले इस Axis Bank fund transfer, UPI recharge and payment इस ऐप को सबसे पहले आपको इंस्टॉल करना है। ऐप इंस्टॉल करने के बाद आपको इस ऐप को ओपन करना है। सबसे पहले ये कुछ बेसिक परमिशन मांगेगा, तो आपको अलाउ के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब क्योंकि हमारा ऑलरेडी अकाउंट ओपन है तो हमें यहां पर सिंपली सबसे पहले लॉगिन के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद नेक्स्ट पेज पर आपको अपना सिम कार्ड सेलेक्ट करना है, यानी जो भी मोबाइल नंबर आपका axis bank अकाउंट के साथ रजिस्टर्ड है वो मोबाइल नंबर आपको यहां पर सेलेक्ट करना है और ये एश्योर करना है कि वो सिम कार्ड आपके मोबाइल के अंदर मौजूद रहे जिस भी मोबाइल में आप axis bank की Mobile Banking Application को activate करना चाह रहे हैं। यहां पर सबसे पहले आपको अपना सिम कार्ड सेलेक्ट करना है, उसके बाद नीचे आपको कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करना है। नीचे कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद दोबारा ये एक बेसिक परमिशन मांगेगा, तो आपको यहां पर अलाउ के ऑप्शन पर क्लिक करना है। ऑटोमेटिकली एक एसएमएस ये सेंड कर लेगा और आपका मोबाइल नंबर ये ऑटोमेटिकली वेरीफाई कर लेगा। अब नेक्स्ट पेज पर कुछ ऐसा इंटरफेस आपके आगे दिखाई देगा, आपको सिंपली नीचे I will do later के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब नेक्स्ट पेज पर ये आपकी कुछ बेसिक डिटेल मांगेगा, जिसमें सबसे पहले आपको अपना फर्स्ट नेम और उसके बाद आपको अपना लास्ट नेम एंटर करना है। अपना फर्स्ट नेम और लास्ट नेम एंटर करने के बाद आपको अपनी ईमेल आईडी एंटर करनी है। आपकी ईमेल आईडी एंटर करने के बाद आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ यहां पर एंटर करनी है। First name, last name, email ID और डेट ऑफ बर्थ एंटर करने के बाद आपको अपना जेंडर सेलेक्ट करना है और नीचे एक सिक्योरिटी क्वेश्चन का ऑप्शन दिया गया है कि इन केस अगर आप अपना लॉगिन पासवर्ड भूल जाते हैं तो इस सिक्योरिटी क्वेश्चन और आंसर की मदद से आप axis bank की Mobile Banking Application में खुद को दोबारा लॉगिन कर सकते हैं। ये सारी डिटेल डालने के बाद नीचे चेकबॉक्स को सेलेक्ट करना है, उसके बाद सबसे नीचे आपको प्रोसीड के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहां पर यह बोल रहा है कि छह अंकों का अपना एम पिन सेट कर लीजिए। जो भी आप छह अंकों का एम पिन सेट करेंगे ये एज अ आपका पासवर्ड काम करेगा, यानी जब भी आप axis bank की Mobile Banking Application में लॉगिन करेंगे तो आप ये छह अंकों का पासवर्ड डालकर खुद को axis bank की Mobile Banking Application में लॉगिन कर सकते हैं। नेक्स्ट पेज पर ये फिंगरप्रिंट की परमिशन मांग रहा है, तो सिंपली नीचे चेकबॉक्स पर टिक करना है। उसके बाद नीचे आपको प्रोसीड के ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहां पर आपको पीछे अपना फिंगरप्रिंट स्कैन देना है। उसके बाद नेक्स्ट पेज पर ऑटोमेटिकली ये आपका फिंगरप्रिंट स्कैन ले लेगा और यहां पर आपको थोड़ा सा वेट करना है, स्क्रीन पर क्लिक करना है और आप axis bank की Mobile Banking Application में लॉगिन हो जाएंगे।
एक बार आपको खुद को यहां पर लॉग आउट करना है। लॉग आउट करने के बाद दोबारा आपको इस axis bank की Mobile Banking Application को लॉगिन करना है। दोबारा लॉगिन करने के लिए दोबारा आपको सबसे पहले एक बार लॉगिन के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद दोबारा वही आपको छह अंकों का पासवर्ड डालना है जो पीछे आपने सेट किया था। यहां पर आप axis bank की Mobile Banking Application में दोबारा लॉगिन कर जाएंगे। यहां पर ढेरों ऑप्शंस आपको मिलते हैं, जैसे कि ऑनलाइन पैसा कैसे ट्रांसफर कर सकते हैं। इन सब के अलावा NEFT, RTGS, UPI किसी भी तरीके से आप एक दूसरे को पैसा भी ट्रांसफर कर सकते हैं। ऑनलाइन इसी ऐप की मदद से आप अपने अकाउंट की एफडी, आरडी या फिर किसी भी तरह से म्यूचुअल फंड में भी इन्वेस्ट कर सकते हैं। यानी 80% काम बिना बैंक जाए axis bank की Mobile Banking Application से आप यहां पर कर सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूं Axis bank mobile banking application कैसे activate करनी थी ये आपको समझ आ गया है। अभी के लिए this is the end of the video. Thanks for listening and thank you all.